सो गाइस iQOO अपने iQOO 11 5G smartphone को लॉन्च करने के बाद अब न्यू सीरीज के अंदर iQOO Neo 7 smartphone को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस फोन की ऑफिशियली लॉन्च डेट निकलकर सामने आ चुकी है और ये स्मार्टफोन 16 फरवरी को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। इस फोन के बारे में दोस्तों काफी सारी इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आ चुकी है और iQOO Neo 7 ऐसी स्मार्टफोन जो कि आपको चाइनीज मार्केट के अंदर देखने को मिला था, उसी का rebranded version iQOO Neo 7 Indian variant होने वाला है। सो आज के इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में, इसकी डिजाइन के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में किस प्राइस पर देखने को मिलेगा। तो स्वागत आप सबका tech roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो, दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि iQOO Neo 7 series already Chinese market के अंदर लॉन्च हो चुकी है और जहां से काफी कुछ चेंजेस आपको इंडियन वेरिएंट के अंदर देखने को मिलेगा। तो फटाफट से बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखते हैं गाइस कि कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहेगा। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में तो आप देख सकते हैं कि इस फोन की जो डिजाइन है वो काफी यूनिक बनाई गई है और काफी हटके दोस्तों यहाँ पर डिजाइन देने की कोशिश की गई है। जिसके रियर साइड में गाइस आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, ग्लास की बॉडी आपको यहाँ पर मिलती है। साथ ही फ्रंट साइड में दोस्तों एक बड़ी डिस्प्ले पंच होल के कटआउट के साथ में यहाँ पर आपको मिलेगी। तो स्मार्टफोन के अंदर डिजाइन दोस्तों काफी प्रीमियम दिया गया है। अगर आपको डिजाइन वाइज स्मार्टफोन पसंद है तो डेफिनेटली ये स्मार्टफोन आप सबके लिए काफी कमाल की चॉइस हो सकता है। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.78 इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन और 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आएगी। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन के डिस्प्ले में काफी बढ़िया रहने वाले हैं। साथ ही काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस भी गाइस यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 8200 प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो कि एक नया चिपसेट है और 5G connectivity के साथ में आता है। तो डेफिनेटली गाइस यहाँ पर आप गेमिंग वगैरह काफी अच्छी कर सकेंगे और बाकी सभी टास्क भी आप इजीली यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पर आपको रैम के दो ऑप्शंस एट जीबी और ट्वेल्व जीबी देखने को मिलेंगे जो कि वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएंगे। अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको माइनर सा डिफरेंस देखने को मिलेगा। रियर साइड में दोस्तों आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है जिसका मेन सेंसर रहेगा 64 मेगापिक्सल का, साथ ही 8 मेगापिक्सल का wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो सेंसर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और अगर फ्रंट कैमरे के बारे में बात करते हैं गाइस, तो फ्रंट साइड में यहाँ पर आपको एक 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 5000 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी जो कि 120 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी दोस्तों काफी बड़ी है तो बैटरी बैकअप भी काफी कमाल का यहाँ पर आपको मिलेगा। साथ ही 120 वाट की फास्ट चार्जिंग है तो 10 से 15 मिनट के अंदर आप पूरी बैटरी यहाँ पर चार्ज कर सकते हैं। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट यहाँ पर आपको ऑन स्क्रीन देखने को मिलेगा, साथ ही टाइप सी का सपोर्ट भी गाइस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर वर्क करेगा तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G connectivity के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में, तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है अप्रॉक्स ट्वेंटी नाइन के आसपास। इसके साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन 16 फरवरी को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च किया जाएगा। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन iQOO Neo 7 smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में। आप अब तक इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे? अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए good bye, have a nice day.